जय श्री कृष्णा। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा कार्तिक पूर्णिमा कहलाती है। कार्तिक मास की पूर्णिमा को कार्तिक पूर्णिमा, त्रिपुरारी पूर्णिमा, गंगा स्नान या फिर देव दिवाली के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन गंगा नदी में स्नान करने से हमें वर्ष भर की गंगा स्नान जितना ही पुण्य प्राप्त होता है। इस दिन गंगा नदी सहित आप किसी भी पवित्र नदी जैसे कि गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा किसी में भी स्नान करने से आपको विशेष पुण्य की प्राप्ति होती है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन गंगा स्नान, दीपदान एवं तुलसी पूजा का विशेष महत्व होता है। इसके अलावा कार्तिक के माह में किसी भी दान का बहुत अधिक महत्व होता है, जैसे कि वस्त्रदान, अन्नदान, दीपदान, आंवला दान, सभी प्रकार के दानों का बहुत अधिक महत्व होता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन क्षीरसागर दान का भी अनंत महत्व है। क्षीरसागर का दान चौबीस अंगुल के बर्तन में दूध भरकर उसमें सोने या चांदी की मछली को छोड़कर किया जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन दीपावली की तरह ही शाम के वक्त दिए जलाए जाते हैं। इस दिन को देव दीपावली के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि जब भगवान शिव ने त्रिपुरासुर का वध किया तब सभी देवता प्रसन्न होकर स्वर्गलोक से पृथ्वीलोक पर आए और उन्होंने पहले गंगा स्नान किया और उसके बाद दीप जलाकर खुशी प्रकट की। तब से यह दिन देव दीपावली के रूप में भी मनाया जाता है। भगवान विष्णु के भक्तों के लिए भी यह दिन बहुत ही खास है, क्योंकि कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही भगवान विष्णु ने अपना पहला अवतार मत्स्य अवतार लिया, इसलिए इस दिन को बहुत ही खास माना जाता है। आइए अब हम जानते हैं आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर पर गंगा दीपदान कैसे करें। यदि संभव हो तो आप गंगा जी में जाकर ही दीपदान करें, यदि संभव ना हो तो आप अपने घर पर भी गंगा दीपदान कर सकते हैं। सबसे पहले आपको गंगा दीपदान खुले आकाश के नीचे करना है। इसके लिए आप अपने घर के आंगन में कर सकते हैं। यदि आपके घर के आंगन से आकाश दिखाई ना देता हो तो आप अपने घर की छत पर या अपने घर की बालकनी में गंगा दीपदान कर सकते हैं। इसके लिए आप जिस जगह पर गंगा दीपदान करना चाहते हैं उस जगह को अच्छे से साफ कर लें। साफ करने के बाद आप पानी में थोड़ा सा गंगा जल डालकर पुष्प की सहायता से वहाँ का शुद्धिकरण करें। यदि आप चाहते हैं तो आप वहाँ पर हल्दी से लीप सकते हैं, यदि आप चाहते हैं तो वहाँ पर लाल मिट्टी से भी लीप सकते हैं, लेकिन जगह का शुद्धिकरण अवश्य ही करें। उस जगह का शुद्धिकरण करने के बाद हम वहाँ पर किसी भी शुभ चिन्ह को बनाएंगे, जैसे कि स्वास्तिक, ओम श्री, आपको जो आता है या आपको जो अच्छा लगे आप वो बना सकते हैं। आप चाहे तो अष्टदल कमल या रंगोली का निर्माण भी कर सकते हैं। शुभ चिन्ह का निर्माण करने के बाद हम वहाँ पर एक शुद्ध पात्र को रखेंगे। शुद्ध पात्र में आप किसी भी ऐसे बर्तन को रखें जिसको कि जूठा ना किया जाता हो, जैसे रोटी बनाने की परात या फिर कोई अन्य ऐसा बर्तन जिसको कि आप जूठा ना करते हो।
इसके बाद इसमें थोड़ा सा गंगा जल डालें एवं गंगा जल डालकर फिर इस पात्र को हम शुद्ध पानी से भर देंगे। इसके बाद हम अपनी छोटी सी गंगा जी जो कि हम अपने घर पर लेकर आए हैं, इसके बाद हम गंगा जी का ध्यान करते हुए हल्दी, चंदन और कुमकुम की सहायता से इनका पूजन करेंगे। इसके बाद हम गंगा जी को पुष्प समर्पित करेंगे। आपके पास जो भी पुष्प हो आप वो समर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हम गंगा जी में थोड़े से तिल, थोड़ी सी दूर्वा यानी कि दूब एवं इसके साथ ही हम थोड़े से अक्षत भी अर्पित करेंगे। इसके बाद हम अपने दीपक तैयार करेंगे। दीपक के लिए आप पीपल के पत्तों का उपयोग कर सकते हैं या फिर पत्तों को सुखाकर जो दोने बनाए जाते हैं आप उनका भी उपयोग कर सकते हैं एवं साथ ही आप मिट्टी के दीपक से भी गंगा दीपदान कर सकते हैं। यदि आपके पास कुछ भी उपलब्ध ना हो तो आप एक बाउल लें और बाउल में कुछ घी डालकर पांचों बातियों को उसमें कुछ इस तरह से रख दें और उस एक बाउल को ही आप पानी में रखकर दीपदान कर सकते हैं। लेकिन सबसे अच्छा दीपदान पीपल के पत्तों पर माना जाता है। यदि आपके पास पीपल के पत्ते उपलब्ध ना हो तो आप किसी भी शुभ वृक्ष के पत्तों पर दीपदान कर सकते हैं। इसके बाद हम अपने दीप तैयार करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम हल्दी चंदन से इसका पूजन करेंगे। पूजन करने के हम अपने दीपक का पूजन करने के बाद इनको गंगा जी में प्रवाहित कर देंगे और इसी तरह से हम अपने सभी दीपक तैयार करेंगे एवं उनको प्रवाहित कर देंगे। आप चाहे जितने दीपक तैयार कर सकते हैं, लेकिन अपने घर में जितने सदस्य हैं उनकी संख्या के अनुसार कम से कम एक एक दीपक अवश्य ही दान करें। इसके बाद हम अपने दीप प्रज्वलित कर देंगे एवं फिर गंगा जी में पूजन करेंगे। गंगा आप गंगा जी को भोग भी अर्पित करें। आप खीर, पतासे या फिर कोई भी अन्य मिठाई उसका भोग अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हम गंगा जी में जौ बोएंगे। गंगा जी में जौ बोना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके साथ यदि आपने तीन सौ पैंसठ बाती का दीप बनाया है तो आप उसका दीपदान अवश्य ही करें। यदि आप जानना चाहते हैं कि तीन सौ पैंसठ बाती का दीप कैसे तैयार करते हैं, कब वह कहाँ चलाते हैं, तो हमारे चैनल पर वीडियो चेक करें या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां पर जाकर चेक करें। इस दिन तीन सौ पैंसठ बाती का दीपदान अवश्य ही करना। तीन सौ पैंसठ बाती का दीपदान करने से हमें वर्ष भर के दीपदान जितना पुण्य प्राप्त होता है। दीप प्रज्वलित करने के बाद हम गंगा जी को दक्षिणा समर्पित करेंगे एवं इसके बाद हम अपने हाथ में थोड़ा सा जल लेकर दो बार दक्षिणावृत्ति घुमाते हुए छोड़ेंगे एवं गंगा जी से प्रार्थना एवं पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा याचना करेंगे एवं गंगा जी से अपने परिवार की खुशहाली के लिए प्रार्थना करेंगे। इस तरह से आप अपने घर पर भी गंगा दीपदान कर सकते हैं। यदि आपको जानकारी पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय गंगा मैया अवश्य ही लिखें।